आउस न्यक्तित अच्छी का खिल्सा वाही गृु जी की फत्य गुरू प्यारी गुरू सुवारी परमसत्कार जोक्षा सुंगूजीयो आज दास गुरू सिखी दे यंदर अननादका रजदी अरंबता ते अननाधकार रजदी की मेमा है गिया इस दा एक संखेब बारन दास आप सारिया संगताना संजा करदा हैगा देखो जिमें आप सारिया संगता जान दियां के तन गुर्णानकस्वाब तो पहला इस हिंदुस्तान दे अंदरन बेदी ब्याब होंदे सेगे इजड़े बेद्धी ब्यासेगे इननों इजड़े पंड़सेगे अपनी रोरितीमर जादे नुसार कर दे सी पर ज़तो तन गुर्णानकसा मराज अकाल पुर्ख आप एस संसार दे बेचाए तो ज़त गुर्णानकसा मराज अब्या होया तो उस टैम इजड़ा ब्यासेगा गुर्णानकसा मराज ने बेद्धी नहीं कीता सगों एक पेपर दे उते कागज दे उते कलम दे नड़ गुर्णानकसा मराज ने मूल मंतर लिखया जाद मूल मंतर दा पाठ लेखिया, ए मूल मंतर एक ओंकार तो लेके नान को हुसी भी साच तक सेगा तो एस मूल मंतर नू चौंकी दे उपर सशोबद करके तो गुर्णान के साथ महराज ने माता सलखनी जी दे नाल लामा लेएं सेगी तो उस तो बाद एजड़ कार्ज सेगा ए फिर सिखी दे बीज रूबान के लामा दे रूप दे बेच फिर उबर्या सेगा पर होली होली जाद गुर्णान के साथ महराज अपने चुत्ते जम्मे तान गुरु रामदास महराज दे रूप दे बेच संसार नु तान वस्ते आए तो उस टैम दर्वार साव दे कनारे जड़ी दुख पंजणी वेरी सी इस दुख पंजणी वेरी दे हेट गुरु रामदास महराज दे दवान से जाँ दे हंदे सी सो एक बार की होया सगा के एक कोई सेख जेड़ा ओ समय इथे दवान समय दे बेच गुरु रामदास महराज दे दर्थे आया तो बहुत ज़्यादा व्याक्त सगा उसने ओंदे ही गुरु राम दास माराज दे चार्ना ते मथा ठेक या तो मथा ठेक फिर उठेया नहीं ते इसे तना ही गुरु राम दास माराज दे चार्ना नो अपने हंजुआ दे नालतो होता जातो होता ओदी ए दशा दे के संग दे बच बड़ी बेचानी होई तो सबने संजे अभी एस सेख दे अंदर की दुखड़ा है गा ते जदो गुरु रामदास मारज ने उस सेख नो पुछ या क्यों पाई सिखा दरसल कल दस की या इना व्याकल क्यों है गा जादे नीगल होई तो उस सेख ने गुरु राम दास मारज ने दस्या सेगा कि मारज मेरी लड़की दी शादी या तो शादी दे मौके ते जांचकाराई होगा पर जेस पंड़त दे नाड मैं शादी दे यां लामा दे फेर्यां दी गलबात कीती सी तो ऐस पंड़त दे नाड इस सारा जो प्रोगरम लिक्या गया सी एस मैं पजार पर ये देने एक्रार कीते से तो ऑस टेम तो पंड़त ने हाँ कर देती सी कि मैं अना पयआन पय कीता है अरुपेह या दे बीच इस सारा जो प्रवांद मैं करूंगा उन्हा समय दे बैच जड़े पजार पे ये सिखे गुरू नाम ता समय दे बैच आफ संगता जान दिया कि उदी किन्नी कीम तो हंदी होगी सो स्टेम जादो पजार पे ये पंड़त लेखे खोश हो गया पर जदो बरात आई तो उन्ने की देख्या कि जड़ी मुरी बराती सजण है गया वो बराती सजण तो बहुत मिंग कपड़े पागे और बड़ी शानों शौगते नाड़े दिकारते टोकेया लगदा है का ये सारा परवार जड़ा हना ये शाहू करांदा है का उस तो बाद वो पंड़त दा मिड़ा मन दा लाल ज़से का बाद गया वो इस सेख्यान लगए कि तेरे दित्ते पजार पिया देनाड मैं हून लामा नहीं करनी आ कटो कट अगर तो अपनी लड़की दिया लामा करौनिया है गिया तो फिर तेनों सौर पिया देना पहूँगा तो फिर जाद उन्हें एक गल कीती तो फिर केंदे अभी वो सेख्यडा सगा उसलों करने लगए कि मैं सारी उमर दी पुझी पजार पिया कटी कीती ते तो तो मिर ना करार कीता सगा कि मैं पजार पिया दे बैच लामा तेरी लड़की दिया पढ़ूंगा तो हूंड तो सौर पिये दिकाल करता है तो मैं सौर पिया किस्ते दूंगा पजार पिये तो बड़ी मैं मुश्कल ना सारी जंदिकी दी पुझी कठी करके तेनों देती या जाद एक गाल होई से तो सिक्ख ने तनगुर्यू रामदा समारज ने शुनाई सी, ते फे गुरू रामदा समारज ने क्या सगा, आज तो बाद कोई भी गुर्णान का सिक्ख इना पंड़तन्दियम मेंता ने करूगा, क्योंकि आज तो बाद जो अनान्द कार्ज है, वो गुरू कार्दे बची वोच नगे है यो तो फिर बचनचारे सी। बस यह बचनचार दे सारी फिता हनु गुरू रामदा सुमारजन ने दोख पजणी वरी दे हेट इचार लामा सी। पाठ सगा फिर ए अचारा सगा ते उस्तों ब फिर ए चारामा दे नंन्दकार जो पाठ देडी जड़ी मर्यादा से कि उनन्दकार जे रूप दे Бच गुरूर राम दा सम्झी बद millor दी से में हुई तो दूसरी कल यह आ के एक बार की होया सगा के दशमेश पिता कल गी तर मरा ज़ा दो नादपुर साहब उना समया दे बिच भराज मात सगे ते गुरु साफ दे संगा ने एक बार गुरु कल की तर पिता सहब से रिगुरु गोबन संग अगे बेंती किती कि सचे पा जाद इन्नी काल हो इता फे गुरू गुबिन सिंग मारा के लगे केंदे हां खासा जी दसो की इच्छा है तो फेर गुर्फ प्रेमिया ने दस्यासी मारा जा कि तुसी सवन्नो एस ब्रायमन दे अंदर बिचरें जड़ियाना गुप्त रुखा है गिया उन्ना गुप्त रु जिखो आफ शंकेता लें गयात वास्ते दाह दने याँ कि जम्हें पराणे समया दे बचे जद करदा कोई मकान बढ़ना सेगा तो यह जड़िया मकान कोठे होंदी सी कच्चे होंदी तो इन्ना कच्चे कोठें देबच कोई खड़ती बगारा नी शी होंदी तो केबल तो क और उपर ले पात से एक मोगा रखेंजाना जन्ता सेगा टो कि खट्किया इस वास्ती निसी रखेंजाने हैं कि उन्हा हुआ कि चोरी याrire गार बहुत जड़ा आरही है। इस करके कच्चिया कंदां दे द्वाले कोई खड़की ना होंदी सी तो दे बच बड़े-बड़े मुगे जड़े सी रखे जानदे सी तो इना मुग दे बच्चों चाद सूरे दियां करना दी रोशनी पहिंदी सी तो इस सूरे दे करना दी रोशनी जाद ओस मकान दे अंदर रहों दी सी, ति नेरे दे बेच, इस रोश्चनी दे बेच लखा यी यडिडे कटाणूं है गया ओझ ओड़े फिर दे, आप सब संधाय जड़ियां है गयां, ओ कोई भी देख सकता है, कि सुर दी रोश्चनी दे बेच उघए, वो लखा에서 कटाणूं जादा हैगा सो ए जड़ियां रूहां है गियां ए इनियां शूक हमा के जिमें ओ से कटानों दा शेमा हिसा होवे तो इस तरह रूहां जड़ियां है गियां ए इनियां शोटियां होन करके अधरेश होन दियां है गियां तो इन अधरेश रूहां देही दर्शन का नवास्ते ने दशमेश पिता मारा जिए अगे एक वर बेंती किती सी, जादे बेंती होई सी फिर गुरू साब ने फिर एक दिन सारे जड़ सिखाने बेंती किती सी, उन्हों नो किया लगे भी ठीका, इस बरह मड़ दे बेचे बिचे रहे हैं, जड़ियां गुपत रूहा तागता है ग करोने हैं, सो उस्तों बाद फिर दशमेश पिता जी ने एक कफरे सलोक पढ़ आ सेगा, जिमें ग्यान अंजन गुर दिया, अग्यान अधेर बनास, जड़ इस तरह दा एक शावद पढ़ आ सेगा, जड़ इस शावद पढ़ आ से शावद सलोक पढ़ दे सारी, ओ सारी जड़ आने देखा के यह हो जी यहां लखा करोडा रूहां जड़िया हैं ओ सिखा उनों दखाई देन लग पढ़ जाद खाल से ने रूहां देखियां ते फिर उना ने दशमेश पितन तस्या मरज भी इत थे ता एक न यही ता करोडा रूहां पतन निके थो दखाई दे जड़ियां के थो आरी यह हैं जड़ इन्हीं गल होई ते दशमेश पिता जी करन लगे कोई गल नहीं इना नू आउन देओ जाद ओर रूहां करोडा रूहां देज़िए समूज जाद खाल से दे दवाले कतर होई फिर दशमेश पिता जी इना रूहां नू संबोदन करकि आखन लगे पिए आखन लगे भी तुसी दुसो भी टड़ी गेंटी किनियां क्योंकि गर्वानी देचता इस गल्द परमान मिल दा है कि कई कोट पूत प्रेत सूकर मेर गाज ते तुसी अपनी गेंटी दुसो टड़ी गेंटी किनियां जाद इन्नी काल होई से फिर पिता जी नूँ सुमचे खाल से ते सामने दस्या सेगा कि पेजला साड़ी गेंटी बहुत हंती सेगी अनगेंट सेगी पर होन जड़ी साड़ी गेंटी या दुनों देन काट रही या जार इन्नी गाल होई या ते फिर दुसमेश में दस्या कि केंदे हाँ ये दुसों के तड़ी गेंड ती दोनों देने कोईं काट रही है तो फेर इन अब गद रूहा ने दस्या सगा के साठी गेंड ती दोनों देने इस करके काट रही है क्योंकि जो तन गुरु रामदासम वाराज ने अननांद कार्ज दी रसम सिखां देवचे शुरू की तिया ती इस अनन्द कार्ज दी रसम दी इनी मैंमा है कि जेड गुर्से के बच्चे बच्चियां अपना बया एस अनन्नाद कार्ज दी रसम ना कर देआ ओचाहे नगुरेवी होन, चाहे उना ने जेंदिगी दे वेच, कदी भी को गुरमदा काम ना कीता होवे, बानी ना पड़ी होवे, कोई तरमदा कार्जना कीता होवे, पर उना दी जडि सादिया पून गुरम्र जादा अनाध कार्जेदे नाल हो जबे, तह जो दो पून होई शादी डाफाले एड़ा पहरा हैगा के जिनादी शादी ना द करजिना हो जान दिया या ए हो जह जड़े सुपागे पतिी पतनी आँ ओकधी भी अपने मरंत नाद अ को पोद पूत पर तोodo जूनियां जान दे हग ह। उना नू पूत प्रेत दी जूनिया तो शटकारा मिल जानदा है गा, बग की कर्म दे साब देना 84 लग होर जूना बच पमा चले जानगे, पर कदी भी यो जैंदी की बच पूत ते प्रेत दी जून दे बच नी जानगे, क्यों, क्योंकि उना दा जड़ी शादी व्या है गा, वो गुर मर जादा अननद कारजना होया है गा, जाद ए गल इना अब गत रूहा ने दशमेश पे ददे सामने खासे नू दसी सी, ते फिर भाई खासे नू ते सिद्धा ग्यान होया सेगा, क्यों जेड़े गुर से के बच्चे बच्चियां अपने ब्याद या, शादी दि जातरा सुमावत होन तो बाद उजड़ी सपागी जोड़िया, वो कदी भी पूत परेदी जूनी बचने पोगी, सो ऐसी या मैमा, गुरु रामदा सुमारा जना अचारियां गिया, सुही राग दे बच्चे चार लामा दी, सो इस करके पाई, जेड़े गुर सेख बच्च से सिद्पराफ्ट हो जानता हैगा, सो दास इनने ही बचन आप सारीया संगताना संजा करदा होया, खिमा दा जाच को आजी, हुए या ब्यांत पुलना चुकांदी खिमा बख्षनी, सो फते बलाओ, वाही गुरु जी का खलसा, वाही गुरु जी की फते